स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे 10 upcoming bikes के बारे में जो ये साल 2024 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा एक्स एस आर इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो आप सबको बहुत पसंद आने वाला है और इसमें इलेक्ट्रिकल्स दिए जाते हैं, आपको सामने एलईडी हेडलाइट्स मिल जाती है, बल्ब इंडिकेटर्स और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर करवा दी जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी का oil cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलता है, इसका जो हैंडल बार है वो अपराइट है, तो आप स्ट्रेट होकर राइड करोगे तो आपके बैक पेन में भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यूनी बॉडी सिंगल सीट मिलती है तो आप दो लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। Dual disc with single channel ABS आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मार्च एंड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है Honda C B one twenty five R. C B one twenty five R यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। बाइक की कीमत रहेगी एक लाख रुपए। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार है, एकदम बढ़िया डिज़ाइन इस बाइक को दिया गया है। और इसमें आपको इलेक्ट्रिकल्स मिलते हैं, जैसे कि हो गया सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेंगी, एलईडी इंडिकेटर्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको 14.7 bhp की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। और यहाँ पर नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः दिए जाएंगे। बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस दिया जाएगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि अगर कॉस्ट कटिंग की जाए तो आपको सामने टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। बाइक का जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, तो बैक पेन जैसी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आप दो लोग आराम से इस बाइक में ट्रैवल कर लोगे कंफर्टेबल तरीके से। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो मार्च एंड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है यामाहा फैक्टर 125। ये एक कम दाम की 125 सीसी की बाइक रहने वाली है, जिसकी कीमत रहेगी एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स है वो सिंपल सा ही है, लेकिन फिर भी सिंपल लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही शानदार लगती है और जिसमें आपको इलेक्ट्रिकल्स मिल जाते हैं उनके भी आपको बढ़िया विजिबिलिटी ऑफर करवा दी जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो उसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 10 bhp की पावर और आपको 9 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको पाँच मिलने वाले हैं। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। सामने आपको 245 mm का डिस्क ब्रेक मिलेगा और यूबीएस सिस्टम आपको मिल जाएगा ब्रेकिंग में, तो ब्रेकिंग भी आपको बहुत ही बढ़िया ऑफर करवा दी जाएगी। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024।
में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है Honda C L two fifty. C L two fifty एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो डिसेंट ही है, लेकिन फिर भी ये बाइक देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है और उसकी जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, उसमें आपको सामने एलईडी हेडलाइट्स मिल जाएंगी, आपको एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाएंगे और एलईडी टेल लाइट इस बाइक में ऑफर करवा दी जाएगी। वहीं अगर बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो इसमें आपको मिलेगा टू फोर्टी नाइन सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको 27 bhp की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाएगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। Dual disc with dual channel ABS आपको ये बाइक मिलेगी और भी बहुत सारे आपको अच्छे अच्छे फीचर्स इस बाइक में एड ऑन मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है Suzuki G S X R one twenty five. ये एक फुली फेड स्पोर्ट्स बाइक है जिसका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है और उसको एक फुली फेड एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक चाहिए जिसमें अच्छा माइलेज मिल जाए, तो वो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। एक लाख तीस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स का सेटअप मिलता है वो भी आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया ऑफर करवा दिया जाता है। वहीं अगर बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको 14.8 bhp की पावर और 12.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बात कर लेते हैं इस बाइक के और कुछ फीचर्स के बारे में तो सामने आपको dual disc with single channel ABS मिलेगा, फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। इसमें आपको स्प्लिट सीट मिलेगी तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे और बहुत ही बढ़िया लुक्स आपको इस बाइक में मिल जाता है। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो दोस्तों अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है Yamaha X S R one fifty five. X S R one fifty five का काफ़ी लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि ये एक बहुत ही शानदार बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख तीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार देखने में बाइक बहुत ही बढ़िया लगती है और इसमें जो आपको इलेक्ट्रिकल्स का सेटअप मिलता है वो भी आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया मिल जाता है, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन फिफ्टी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 19.3 bhp की पावर और 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। नियो रेट्रो सीरीज़ के अंदर ये बाइक आती है। इसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा। इसका जो हैंडल बार है वो अपराइट है, तो आपकी बॉडी एकदम स्ट्रेट रहेगी चलाते समय, तो किसी भी तरह का बैक पेन नहीं आएगा। Dual disc with single channel ABS आपको यहाँ पर मिलेगा। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। तो ये सारे फीचर्स आपको इस बाइक में मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है।
नंबर सेवन पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये एक 125 सीसी की बाइक रहेगी जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख रुपए। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार है, एग्रेसिव और स्टाइलिश डिज़ाइन इस बाइक को दिया गया है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स मिलते हैं उनकी जो विजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही बढ़िया ऑफर करवा दी जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो उसमें आपको मिलेगा 125 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 15 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक ऑफर करवा दिए जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है हस्कवर्ना स्वार्टपिलियन 125। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन रहेगा वो स्वार्टपिलियन 250 से ही सिमिलर रहेगा, बस यहाँ पर आपको थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस इस बाइक में मिल जाने वाले हैं। जो बाइक का लुक्स रहेगा वो एज सिमिलर 250 की तरह ही होने वाला है और इसमें जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी जो फंक्शनिंग है वो भी आपको बहुत ही बढ़िया ऑफर करवा दी जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, सिंगल चैनल एबीएस दिया जाएगा, स्पोक व्हील्स आपको मिलेंगे, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा क्योंकि यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाएगी ताकि इस बाइक का दाम थोड़ा कम हो सके और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा, डुअल डिस्क ब्रेक और आपको डुअल चैनल एबीएस इस बाइक में मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है Honda C B one fifty R. C B one fifty R का भी काफ़ी लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बाइक की कीमत रहेगी एक लाख तीस हज़ार रुपये और जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो एकदम आई कैची है, देखने में बाइक एकदम स्टाइलिश लगती है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स है उसमें मिल जाता है L E D headlights, L E D indicators और L E D tail light आपको ऑफर करवा दी जाती है। वहीं अगर बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो उसमें आपको मिलेगा वन फोर्टी नाइन सी सी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको बीस बी एच पी की पावर और चौदह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में फीचर्स में आपको ऑल डिजिटल मीटर दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस मिलेगा विद डुअल डिस्क ब्रेक, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। बाइक में आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे, सामने आपको 110 सेक्शन 70 का टायर मिलेगा और पीछे आपको 150 सेक्शन 60 का टायर मिल जाने वाला है। तो ये सारे फीचर्स आपको इस बाइक में मिलेंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो दोस्तों अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टेन पर आती है Zontes Z T one twenty five G one. ये जो बाइक है ये एक नियो रेट्रो बाइक है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। एक लाख बीस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी और जो ओवरऑल इस बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया आपको मिल जाता है। बाइक में आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सी सी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको फोर्टीन बी एच पी की पावर और टेन न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में फीचर्स में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक आपको मिलेंगे। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। यूनिबॉडी सिंगल सीट आपको यहाँ पर मिलेगी, तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर उसमें ट्रैवल कर लोगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो दोस्तों मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन 10 बाइक्स में से आपको कौन सी बाइक यहाँ पर सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.